Our lecture number 35 on decentralized exchange development. और सबसे पहले चलें आज के कमेंट्स तो देख लेता हूँ मैं जो लास्ट लेक्चर में आए हैं। और इससे पहले हम क्या कर रहे थे, हमने एक टेस्ट टोकन बनाया था और टेस्ट टोकन बनाने के बाद हमने टेस्टिंग की थी। टेस्टिंग ये की थी कि हमने अपने वॉलेट के कॉन्ट्रैक्ट में इस टेस्ट टोकन को ऐड टोकन का फंक्शन चलाया था, ठीक है। और हमने जो है वो ऐड टोकन के फंक्शन चलाने से चला चलाते वक्त हमें कौन कौन से इश्यूज़ आए थे, हमने जो है वो कौन सी वेब थ्री की यूटिलिटीज़ यूज़ की थी, बाइट्स थर्टी टू क्योंकि स्ट्रिंग चाहिए हमें जो है वो स्ट्रिंग चाहिए था, लेकिन किस तरीके से कन्वर्ट किया था वो हमने देखा था और एक टोकन ऐड करवाया था और फिर उस टोकन को टोकन मैपिंग के ज़रिए वेरीफाई भी करवाया था कि टोकन जो है वो ऐड हो गया है क्या नहीं। तो ये तो था एक पिछले लेक्चर का छोटा सा, ठीक है, introduction था छोटा सा। चलें जी, अब सबसे पहले कमेंट्स देख लेता हूँ मैं। लेकिन आज जो है वो हम क्या करेंगे, आज हम जो है वो फंक्शन डिपॉजिट के फंक्शन को टेस्ट करेंगे और डिपॉजिट के फंक्शन को टेस्ट करेंगे और, और एक और चीज़ भी हम ये करेंगे कि आज हम अलाउंस भी चेक करेंगे कि ये अलाउंस क्या चीज़ है, ठीक है। तो क्योंकि डिपॉजिट के फंक्शन मैं आपको बताऊंगा कि क्या एरर आता है, ठीक है। अच्छा, ये चलें लेक्चर पे चले आते हैं। ये लेक्चर नंबर थर्टी फोर है, ठीक है, लेक्चर नंबर थर्टी फोर है। तो आज का ये लेक्चर नंबर थर्टी फाइव होगा। तो थर्टी फोर लेक्चर के ऊपर जो भी इतने ज़्यादा कमेंट्स आए नहीं हैं, not participating in comment, working on D dex complete dApp, okay I think Mohammad Yusuf good job अगर आपने कंप्लीट कर ली। यूसुफ रज़ा क्या करें, last working sir kindly explain the road map of for dApp that we are install in Android and which path is best by using a hard hat plus React, hard hat और विद ट्रफल। अच्छा, I think uh, अगर तुम अपग्रेडेबल कॉन्ट्रैक्ट्स बना रहे हो ना तो फिर हार्ड हैट के साथ जाओ, ट्रफल के साथ ना जाओ। तो अपग्रेडेबल कॉन्ट्रैक्ट्स के लिए मैं हमेशा हार्ड हैट बेस्ट होता है, ठीक है। और इतना सिमिलर सिमिलर है, इतना कोई मुश्किल नहीं है, जैसे ट्रफल है वैसे ही है। तो मैं तो मैं ये कहूँगा कि हार्ड हैट के साथ जाओ, और अगर अपग्रेडेबल कॉन्ट्रैक्ट्स नहीं है तो फिर ट्रफल भी यूज़ कर लो, ठीक है। देखो तो कि तुम्हारा किसके ऊपर ज़्यादा कमांड है, ठीक है। अच्छा, thank you Yusuf Raza sir, lecture is missing. मेरी बात हुई थी जो पूरे ग्रुप के जो है वो गाइड्स देख रहे हैं, मैंने उन्हें लास्ट लेक्चर में भी कहा था कि प्लीज़ गाइड को ठीक कर दें, अगर उन्होंने नहीं किए तो फिर मैं बात कर लेता हूँ। Okay Sufiyan, previously I tried using ASCII method and token listed successfully but access करना था रहा था एक्सेस ऑफ ज़ीरो। हाँ, ब्रैकेट्स का बिल्कुल स्कर्ली ब्रैक स्क्वायर ब्रैकेट्स नहीं, राउंड ब्रैकेट्स लगाने थे, ठीक है। Good job, good job Arsalan, okay thank you. तो ये तो थे कमेंट्स ला, लास्ट लेक्चर के, ठीक है। तो चलें आज का जो है वो लेक्चर शुरू करते हैं। लेक्चर शुरू करने, अब देखें लास्ट लेक्चर में हमने क्या कुछ किया था। हमने जो है वो एक पूरी इंस्टेंस भी बना ली थी, हमने वेरिएबल्स भी बना लिए थे। ट्रफल डेवलप अब मुझे दोबारा से खोलना पड़ेगा और मुझे दोबारा से एक पूरा अपने दोनों वॉलेट के कॉन्ट्रैक्ट्स को जो है वो दोबारा से चले, मैं डिप्लॉय तो नहीं कर रहा, लेकिन आज के लेक्चर में क्या करेंगे, आज के लेक्चर में हम डिपॉजिट को पढ़ेंगे और इससे आने वाला जो लेक्चर होगा मैं वो लेकर जाऊंगा बेटर माइग्रेशन की तरफ, कि किस तरीके से आप आ, काम को छोटा कर सकते हैं, मतलब कि आप अपने टेस्टिंग इन्वायरमेंट को सेव रख सकते हैं। अब ये देखें, लास्ट टाइम आपके सामने मैंने कॉन्ट्रैक्ट्स को डिप्लॉय करा था, लेकिन मैंने अपना पूरा सेटअप जब हमने कॉन्ट्रैक्ट्स को डिप्लॉय कर दिया और जब हमने टेस्ट कर लिया, लेक्चर ख़त्म किया मैंने मैंने अपना वी एस कोड बंद कर दिया, ठीक है। अब मेरे पास कॉन्ट्रैक्ट्स तो बिल्कुल बिल्ड बनी हुई है, कॉन्ट्रैक्ट्स डिप्लॉयड है, ठीक है, बट मेरी वो इंस्टेंस, मेरा वो इन्वायरमेंट, ट्रफल का वो इन्वायरमेंट मैंने बंद कर दिया जिसमें मेरे वेरिएबल्स से मैंने एक वॉलेट के नाम से वेरिएबल बनाया था, लेट वॉलेट के नाम से, ठीक है। मैंने एक लिंक के नाम से वॉलेट की अपना जो है वो टेस्ट टोकन है उसकी इंस्टेंस बनाई थी। फिर हमने जो है वो ऐड टोकन करवाया था, ठीक है, वॉलेट के कॉन्ट्रैक्ट में, और ठीक है, फिर हमने उसे चेक किया था। तो अब ये सारी चीज़ें कहाँ चले गई हैं, क्योंकि मैंने इन्वायरमेंट बंद कर दिया था, तो अब ये मुझे दोबारा से करना पड़ेगा, ठीक है। तो अब ये मुझे दोबारा से करना पड़ेगा, तो इसका होगा क्या कि इसी चीज़ से बचने के लिए आज के लेक्चर में तो मैं डिपॉजिट का फंक्शन आपको पढ़ा रहा हूँ, डिपॉजिट हम कर लेते हैं दोबारा से चीज़ें। नेक्स्ट लेक्चर में मैं ये करूँगा कि मैं आपको सिखाऊंगा कि बेटर माइग्रेशन, ये जो आपने फाइल्स बनाई हैं और ये सारी चीज़ें, बेटर माइग्रेशन जो है वो उसके ऊपर मैं रखूँगा, किस तरीके से आप इस चीज़ से बच सकते हैं, दोबारा एक ही काम करने से दोबारा बचें, ठीक है। तो मैं दोबारा सबसे पहले एक काम कर लेते हैं, दोबारा कॉन्ट्रैक्ट्स को डिप्लॉयड कर देते हैं, माइग्रेट माइनस माइनस रीसेट कर देते हैं, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट में तो कुछ हमने चीज़ चेंज की ही नहीं है और वो दोबारा कॉन्ट्रैक्ट डिप्लॉय हो जाएंगे, ठीक है। अब बना लेते हैं let wallet is equal to await, let wallet is equal to await, और कॉन्ट्रैक्ट का नाम क्या, वॉलेट डॉट डिप्लॉयड, ठीक है, ये हो गया। अब लेट लिंक के नाम से एक वेरिएबल बना लेते हैं, अवेट, और हमारा जो टेस्ट टोकन है उसका नाम क्या है, लिंक है, कैपिटल लिंक है, लिंक डॉट डिप्लॉयड, ठीक है, ओके, ये हो गया। अच्छा, अब जब हमने कॉन्ट्रैक्ट टेस्ट टोकन को भी डिप्लॉय कर दिया है तो ऑब्वियसली बैलेंस देखने की ज़रूरत नहीं है, मिंट हो गए होंगे, ठीक है। अच्छा, अब एक काम कर लेते हैं, वॉलेट के कॉन्ट्रैक्ट में जो है वो हम ऐड करवा लेते हैं, वॉलेट डॉट ऐड टोकन का फंक्शन जो है वो चला देते हैं, क्योंकि यही टोकन जो है मैं ये वॉलेट के कॉन्ट्रैक्ट में ऐड कर लेता हूँ, ठीक है। ऐड टोकन के बाद मैं डिपॉजिट का फंक्शन आपको पढ़ाऊँगा, तो ऐड टोकन, ठीक है। और अगेन इसमें हमें क्या करना पड़ेगा कि भाई लास्ट टाइम मैंने आपको बताया था कि अगर आप यहाँ पे सिर्फ सिंबल लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पे क्या चाहिए, ऐड टोकन के फंक्शन को चाहिए सिंबल चाहिए, टिकर चाहिए बेसिकली, और एड्रेस चाहिए, ठीक है। तो आप यहाँ पे ऐसे नहीं लिख सकते, ठीक है, कि मेरे जो है वो टेस्ट टोकन का सिंबल है वो लिंक, तो आप ऐसे नहीं लिख सकते, आपको आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा with the help of web three utilities के ज़रिए। तो web three dot utils last lecture में भी हमने देखा था, फ्रॉम यू टी एफ एट, ठीक है। अच्छा जी, इसको ब्रैकेट को बंद करते हैं, डबल कोट्स, और फिर अब आप लिंक लिखेंगे। ये आपके ये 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 कर क्या रहा है कि आपकी बाइट थर्टी टू की वैल्यू को स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर रहा है, ठीक है। अच्छा, अब आपने ये दे दिया, उसके बाद आपने दूसरे आर्गूमेंट में क्या देना है, अपने टेस्ट टोकन का एड्रेस जो क्या है लिंक डॉट एड्रेस, ठीक है, आई थिंक, ठीक है। एरर आया है, एरर क्या आया है कि web three dot utils, oh yes typo, it's U utils, U T I L S, ठीक है। तो अब रन करते हैं, बिल्कुल ठीक है, फंक्शन जो है वो रन हो चुका है, मुझे देखने की ज़रूरत नहीं है। टोकन मैपिंग पे से हमने लास्ट लेक्चर में देखा भी था कि जो है वो आप टोकन मैपिंग से इसे देख भी सकते हैं कि टोकन ऐड हो गया है कि नहीं ऐड हुआ है। तो अच्छा, अब ये काम कर लेता हूँ कि मैं अब मैं आज का जो लेक्चर है जिसके ऊपर बेस्ड है वो है बैर डिपॉजिट के ऊपर, कि अब हम डिपॉजिट करके देखते हैं। तो सबसे पहले तो एक काम ही कर लेते हैं, डिपॉजिट जो है ना वॉलेट के फंक्शन के अंदर है, ठीक है। तो वॉलेट लिखूँगा, डॉट डिपॉजिट लिखूँगा, और मैं सबसे पहले मैं ये कर रहा हूँ कि मैं डिपॉजिट के फंक्शन को विदाउट अलाउंस रन करूँगा, ठीक है। अच्छा, और डिपॉजिट के फंक्शन को यहाँ पे देखें तो दो आर्गूमेंट्स चाहिए, कितना डिपॉजिट करना है, ठीक है, आपने डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज में इस टोकन को कितना डिपॉजिट करना है, आपका जो लिंक टोकन है, ठीक है, वो आपके पास कितना है लिंक टोकन, लिंक टोकन इस वक्त आपके पास अकाउंट्स ऑफ ज़ीरो में थाउजेंड पड़े हुए हैं, ठीक है। तो कितनी अमाउंट डिपॉजिट करनी, मैंने लिख दिया हंड्रेड, ठीक है, कॉमा लगाऊंगा। और दूसरा आर्गूमेंट क्या है, टिकर, टिकर अगेन टिकर मैं ऐसे नहीं लिखूंगा लिंक, मुझे अगेन क्या करना पड़ेगा, वेब थ्री डॉट यूटिल्स, ठीक है, web three dot utils dot from U T F eight, U is capital, ठीक है, U T F eight, and then in double quotes में मैं लिंक लिखूंगा, ठीक है। तो ये चीज़ होगी। अच्छा, अब एक और बात जो है वो इसका एक और ब्रैकेट आएगा। तो अब मैं विदाउट अलाउंस जो है वो डिपॉजिट का फंक्शन रन करने की कोशिश कर रहा हूँ। अब देखते हैं क्या एरर आता है। तो एरर ये आया है कि इनसफिशेंट अलाउंस, ठीक है, कि आपके पास अलाउंस नहीं है। अब अलाउंस क्या चीज़ है, अब मैं बता देता हूँ, पहले भी हमने बात की हुई है। अलाउंस ये कि ओन टोकन, इस टेस्ट टोकन का ओनर कौन है, लिंक, लिंक ये जो हमारा टेस्ट टोकन है इसका ओनर कौन है इस वक्त जो मैं हूँ, लेट सपोज, ठीक है, मैं हूँ ना इस टेस्ट टोकन का ओनर। और मैं ये कर क्या रहा हूँ कि मैं अपने इस टोकन को डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज में डिपॉजिट करवा रहा हूँ, ठीक है। तो as a owner of the link token मुझे अलाउंस देनी पड़ेगी वॉलेट के कॉन्ट्रैक्ट को, मुझे अप्रूवल देनी पड़ेगी वॉलेट के कॉन्ट्रैक्ट को, ठीक है। लास्ट लेक्चर्स में हमने अलाउंस के ऊपर मैं काफ़ी बत, बता चुका हूँ, ठीक है, कि क्यों देते हैं हम ये अलाउंस, ठीक है। तो अब ये देने, अप्रूवल देनी पड़ेगी मुझे कि मैं लिंक टोकन जो टेस्ट टोकन है उसका ओनर हूँ, मैं ये डिपॉजिट करवाने जा रहा हूँ, तो मुझे वॉलेट के कॉन्ट्रैक्ट को अप्रूवल देना पड़ेगा, ठीक है। अब अप्रूवल देने के लिए आपको कुछ भी नहीं करना, लिंक डॉट अप्रूव, क्योंकि लिंक क्या चीज़ है, ये वेरिएबल का नाम आ गया जो ऊपर हमने इंस्टेंस बनाई है, और ई आर सी ट्वेंटी क्योंकि लिंक एक टेक्स्ट टोकन है और जो टेस्ट टोकन है ये E R C twenty token के पूरे कॉन्ट्रैक्ट को, फंक्शंस को इंपोर्ट कर रहा है बेसिकली। तो वहाँ पे अप्रूव का एक फंक्शन भी आप जाके देखिएगा, ई आर सी ट्वेंटी के कॉन्ट्रैक्ट में अप्रूव का एक फंक्शन है। अच्छा, अब ये मुझे अप्रूव करना पड़ेगा। अप्रूव के फंक्शन को जब आप देखेंगे जाके तो उसके अंदर दो आर्ग्यूमेंट्स चाहिए होते हैं, स्पेंडर और अमाउंट। स्पेंडर, स्पेंडर और अमाउंट। अब स्पेंडर कौन है, इसमें वॉलेट का कॉन्ट्रैक्ट, वॉलेट का कॉन्ट्रैक्ट, तो वॉलेट के कॉन्ट्रैक्ट का आपको एड्रेस लिखना पड़ेगा, वॉलेट डॉट एड्रेस, ठीक है, वॉलेट डॉट एड्रेस, वॉलेट जो है वो वेरिएबल है ना, इंस्टेंस जो अभी हमने लेट करके बनाया था। और आपने दूसरा आर्गूमेंट क्या देना होता है कि कितनी अलाउंस करवानी है, तो मैं पाँच सौ की अलाउंस करवा लेता हूँ, ठीक है। तो बार बार आपको फिर अप्रूवल से, अगर मैं लेट सपोज सौ डिपॉजिट कर रहा हूँ तो अभी मैं अप्रूव करवा लूँगा पाँच सौ, तो उसके बाद जब मैं सौ डिपॉजिट करूँगा तो मुझे कोई एरर नहीं आएगा, फिर मैं सौ कराऊँगा मुझे कोई एरर नहीं आएगा, फिर इसी तरीके से सौ और सौ और सौ और पाँच सौ के बाद फिर मुझे एरर आएगा, ठीक है। तो लिंक डॉट अप्रूव का एक फंक्शन है ई आर सी ट्वेंटी के कॉन्ट्रैक्ट में, और उसके अंदर दो आर्ग्यूमेंट्स चाहिए होते हैं, स्पेंडर और अमाउंट। अब स्पेंडर कौन सा होता है, जो इस कॉन्ट्रैक्ट को अप्रूवल लेना चाह रहा हो, ठीक है। तो कौन लेना चाह रहा है अप्रूवल, वॉलेट डॉट एड्रेस, ठीक है। और मैंने, और सेकंड आर्ग्यूमेंट क्या होता है, अमाउंट। अब दिखा लेते हैं, बिल्कुल फंक्शन एग्जिट परफेक्टली जो है वो रन हो चुका है, फंक्शन जो है वो रन हो चुका है। अब ये कर लेते हैं कि अब ये जो है ना वॉलेट डॉट डिपॉजिट, कितना डिपॉजिट कर रहा हूँ, hundred, web three dot utilities dot from U T F eight. अब ये फंक्शन चला के देखता हूँ, बिल्कुल ये वाला फंक्शन भी परफेक्टली रन हो गया है, ठीक है, कोई एरर नहीं आया। इससे पहले एरर आ रहा था। तो ट्रांसफ़र फ्रॉम का फंक्शन जब भी ये देख रहे हैं, डिपॉजिट के फंक्शन में मेन फंक्शन कौन है, ये तो रिक्वायर का, रिक्वायर का कोड, लाइन, लाइन ऑफ कोड है। उसके बाद जो ट्रांसफ़र फ्रॉम का जो फंक्शन है ना, वो हमेशा अलाउंस के बिना चल ही नहीं सकता है, ठीक है, तो आपको अलाउंस देनी पड़ेगी। अच्छा, अ, अच्छा ये भी हो गया। अब ज़रा बैलेंस चेक कर लेते हैं, वॉलेट डॉट बैलेंसेस, ठीक है, और उसके आगे अब बैलेंसेस का ये है, ठीक है, बैलेंसेस जो है वो डबल मैपिंग, एक minute, wallet dot balances, wallet dot balances, ठीक है, और अब जो है वो एक मिनट, बिल्कुल ठीक है, वॉलेट डॉट बैलेंसेस सबसे पहले तो मैं दे देता हूँ अकाउंट्स ऑफ ज़ीरो, ठीक है, वेर ज़ीरो या ठीक है। और अब जो है वो मैं दूसरा आर्ग्यूमेंट दे देता हूँ एड्रेस, ठीक है, वेब थ्री एड्रेस कर रहा हूँ टिकर, ठीक है, web three dot utils dot from U capital U T F eight, okay, ये मैपिंग नहीं है बेसिकली, ठीक है, मैपिंग नहीं देख रहा मैं, ठीक है, ओके, <clears throat> web U T F eight और आगे जो है वो आ, मुझे जो है वो क्या देना पड़ेगा इसका, ये मैं यहाँ पे जाऊँगा लिंक, ठीक है, एक और ब्रैकेट आई थिंक लगाना पड़ेगा, wallet dot balances accounts of zero web three dot utils, बिल्कुल ठीक है, हंड्रेड हंड्रेड डिपॉजिट हो गया और मैंने हंड्रेड ही जो है वो आपके सामने अभी डिपॉजिट कराया था और बैलेंसेस से मैंने कंफर्म भी कर लिया। तो ये चीज़ है, डिपॉजिट का फंक्शन आज हमने देखा है कि डिपॉजिट का फंक्शन बिना अलाउंस के नहीं चलता है, वरना इनसफिशेंट अलाउंस आता रहेगा, ठीक है। और एक और चीज़ सिंपली एक बात बता दूँ, ये अलाउंस का कॉन्सेप्ट और सिंपल से बता देता हूँ। जो तरीका जो वो यही है कि ई आर सी ट्वेंटी का जो कॉन्ट्रैक्ट है ना, जब उसके अंदर इथीरियम गिरेंगे तब तो कॉन्ट्रैक्ट को पता चल जाता है, लेकिन जब ई आर सी ट्वेंटी के कॉन्ट्रैक्ट में इथीरियम के अलावा कोई और E R C twenty token गिरेगा ना तो टोकन को पता नहीं चलता है। तो ये इसलिए पूरा अप्रूवल और अलाउंस का कॉन्सेप्ट आया है, ठीक है। विड्रॉ तो करना बहुत ईजी है क्योंकि मैं एक ओनर हूँ, मेरे पास एक से ज़्यादा टोकन्स हो सकते हैं, लिंक हो सकता है, U S D T is also a token, so many tokens, ठीक है। तो कोई भी टोकन हो, अब होगा ये कि अगर मैं अपना टोकन किसी और टोकन या किसी और डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज या किसी भी स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट से इंटरेक्ट करवाऊँगा तो वो स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट सबसे पहले अप्रूवल लेगा मुझसे, ओनर से, उस टोकन की, क्योंकि वो टोकन वो अप्रूवल लेगा क्योंकि, और फिर वो किससे कम्युनिकेट करेगा, उस टोकन के कॉन्ट्रैक्ट से, क्योंकि यूएसडीटी का भी कोई ना कोई कॉन्ट्रैक्ट होगा, लिंक का भी कोई ना कोई कॉन्ट्रैक्ट होगा, जितने भी टोकन हैं वो उस ई आर सी ट्वेंटी के कॉन्ट्रैक्ट से फिर कम्युनिकेट करेगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ है। अच्छा, दो दो वजूहत तो मैंने ये पहले भी हमने बात की हुई थी अलाउंस के ऊपर, अप्रूवल के ऊपर। तो डिपॉजिट का फंक्शन जो है वो हमने देख लिया है और आई थिंक इसमें कोई इशू तो नहीं आएगा। अब सबसे पहले आप ये देखें, अब जैसे ही मैं इस काम को बंद करूँगा, इस टर्मिनल को, तो ये मेरा काम जा सकता है। इसका एक बेहतर सॉल्यूशन जो है वो मैं नेक्स्ट टाइम लेकर आऊँगा आप लोगों के लिए, ठीक है। और आप लोग भी, ताकि इस काम से दोबारा बचा जाए, क्योंकि टेस्टिंग में तो जो है वो ये बहुत टाइम जो है वो इस तरीके से दोबारा से हमें काम, अगर टेस्टिंग करनी पड़ेगी तो दोबारा से एक हमें जो है वो काम करना पड़ जाएगा। इसका सॉल्यूशन क्या है ये मैं लेकर आऊँगा आपके लिए नेक्स्ट लेक्चर में। और आई थिंक इसमें कमेंट्स भी इतने आज कम ही थे, ठीक है, तो बिल्कुल ठीक है, कोई ऐसा इशू नहीं है। तो चलें जी, ख्याल रखें अपना, ठीक है, अल्लाह हाफिज़।